प्रहार टाइम्स मुम्रा किसमत कालूरी नईम खान के बंगले में अचानक रात में आग लग गई ये आग नीचे एक रफीक फास्ट फूट में लगी देखते ही देखते ऊपर पहले मंजिले पर भी ये आग फैल गई आग रात करीब तीन वज़े के आसपास में लगी है आग लगने के वज़ा सौट सर्किट बताई जा रही है हम आपको तस्वीरे भी दिखाते हैं कि देखे किस तरह से सौट सर्किट होई और ये आग लगी तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि आग नीचे से लेकर पहले मंजिले तक फैल चुकी है हलाकि मौके पर सूचना मिलते ही दमकल कर्मी भी पहुँच गए थे मगर आग नीचे की दुकान से लेकर बंगले के पहले मंजिले तक फैल चुकी थे आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि ये आग कितनी भयानक तरीके से लगी हुई है दुकान में तीन गैस सिलिंडर भी थे जिनका फटने का डर भी था मगर दमकल कर्मी ने जैसे तैसे कर गैस सिलिंडर बाहर निकाला और एक बड़ा हादसा होने से बच गया किसी तरह दमकल कर्मी आग पर काबू पा लिये मगर दुकान का सामान जलकर राक हो चुका था दुकान का शेटर भी तोड़ा गया फिर भी जो आग बची हुई थी उसे बुझाया गया बंगले का पहला मंजिला भी आग की चपेट में आ जाने से काफी नुकसान हुआ सोफा टीवी इत्याद जलकर राक हो गया है मगर किसी भी तरह से कोई जानी लुकसान होने की खबर नहीं है तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए प्रहार टेम ताज़ा तकन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें